नमस्कार आप देखे हैं हमारे स्पेशल बुलेटिन खबरों के खिलाडी मैं हूँ आपके साथ प्रिया सिंग सोमनशी नमस्कार मैं हूँ सुमिछ चौतरी और एक मिनट में बड़ी खबरे आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहली बड़ी खबर या एक इंपॉर्टन खबर आपको बताते हैं दिल्ली के शाहिन बाग से जोड़ी दिल्ली के शाहिन बाग इलाके में एक बड़ी साजिश का खुला लाख रुपए कैश, नोट गिनने की मशीन, ये तस्वीरें दिल्ली के शाहिन बाग की है, यहाँ एक घर से ड्रग्स की एक खेप मिली है, इस ड्रग्स का कनेक्शन अफगानिस्तान से लेकर तालिबान तक है, दिल्ली एंसीबी की टीम ने इस मकान में छापे मारी की तो मौ जोकि इस ड्रग्स के साथ ना सिर्फ इंटरनेशनल कनेक्शन जुड़ा है, बल्कि ड्रग्स का आतंकवाद से भी कनेक्शन होने का शक है, शाहिन बाग इस्तित इस घर से जो ड्रग्स मिली है, वो अफगानिस्तान के रास्ते आई थी ड्रग्स की स्खेप को समुद्री रास्ते और बॉडर के जरिये लाया गया, इसके पीछे इंडो अफगान सिंडिकेट का हाथ है, इस ड्रग्स को पंजाब, यूपी, दिल्ली और हर्याना में सप्लाई किया जाता था, इन राज्यों में की गई छापे मारी से, करने की कोशिश है, दिल्ली में ड्रग्स की इतनी बड़ी खेप का इंटरनाशनल कनेक्शन भी सामने आया, NCB चीफ, SS प्रधान ने ड्रग्स और आतंकवाद का कनेक्शन होने की बाद भी कही है, एक मिट में आप ये पूरे रिपोर्ट देखिए, दिल्ली का शाहीन बाग एक बार फिर से विवादों में है, इस बार चर्चा की वज़े है, 400 करोर की ड्रग्स की ये खेप, जिसका कनेक्शन अफगानिस्तान से लेकर तालिबान तक है, देश की राजधानी दिल्ली में ड्रग्स की इतनी बड़ी खेप मिलने के बाद अधिकारी सक्ते में है, इस इस समय हम मौझूद हैं उसी घर में, जहां पर NCB को एक बड़ी काम्याबी हासिल हुई, NCB ने ड्रग तसकरी के एक बड़े सिंडिकेट का परदापाश किया, जिसमें अफगान, पाकिस्तान और भारतिये मूल के लोग शामिल हैं NCB चीफ SN प्रधान ने संकेत दिये हैं कि इस ड्रग नेटवर का नार्को टरर कनेक्शन हो सकता है, जो लिंक्स उभर कर आ रहे हैं वो तार, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, मिडल इस्ट, दुबई और देशों से जुड़ रहे हैं और ऐसे इस दिशा में हैं जो कहा जा सक इसको नार्को टरर से भी लिंक्ट होने की पूरी संभावना है शाहिन बाग में ड्रक्स की एक खेप की बरामतगी के साथ कई बड़े खुलासे भी हुए हैं NCB के मताबिक अफगानिस्तान से ड्रक्स को समुतर और बॉटर के रास्ते लाया गया ड्रक्स को अलग-अलग सामान में छिपा कर लाया जाता था फिर दिल्ली में उसे अलग किया जाता था किसी को कुछ शक ना हो इसलिए प्लिप कार्ट के रैपर में ड्रक्स को पैक कर दिल्ली लाया जाता था ये हिरोईन अफगानिस्तान से आई हुई है और जो कैश हमें बरामद हुआ है वो हवाला चैनल से आया हुआ प्रतीत हो रहा है जो हिरोईन स्वापक नियंदर्ण ब्योरों ने जब्त की है वो फ्लिप कार्ट की पैकिंग में पैक थी ड्रेक्स इंडिकेट दिल्ली से कंट्रोल हो रहा था और आसपास के राजियों पंजाब, हर्याना, उत्रप्रदेश तक इसका नेटवर्क फैला हुआ था ड्रेक्स के बहाने शाहिन बाग का जो तालिबान अफगानिस्तान कनेक्शन खुला है उससे साफ है कि ये मामला बहुत बड़ा है जिसकी गंभीरता से च्छानबीन की जरूरत है बिरो रिपोर्ट जी मेडिया दिलि के शाहिन बाग में बुल्डोजर जलने की आठ भर से आतिकर्मन कारियों में घबराट फैल कयी है गुरवार को बुल्डोजर आक्षन के डर से आतिकर्मन कारियों ने खुद ही फोटपाट से अब खाली कर दिये का है रिपोर्ट देखी एक मिनट में बुल्डोजर का डर क्या होता है उसे दिल्ली के शाहिन बाग के फरनीचर मार्किट को देख कर समझा जा सकता है दुकानदारों में अफरा तफरी मची है फुटपात को बपौती मानकर घेरने वाले इन फरनीचर दुकानदारों के तभी से होश फाकता हैं जब से बुल्डोजर एक्शन की आहट हुई है मेंगे सोफा, बेट, डेसिंग टेबल, जाइनिंग टेबल, कुर्सी जिदने दुकान के अंदर नहीं उससे ज़्यादा बाहर फुटपात पर रखे हुए थे जिसे अब हटा लिया गया है शाहीन बाग दर असल यूपी बॉर्डर पर है और जिस फुटपात पर अधिकरमन हो रखा था वो यूपी के सिचाई विभाग का है बुल्डोजर का डर यूपी और दिल्ली दोनों जगे है इसलिए खुद अधिकरमन हटाने में इन्होंने होश यारी समझी शाहीन बाग में अतिकरमन हटाने की तयारी चल रही है तो कुछ लोग इसे हिंदू-मुसल्मान का इंगल देने में भी पीछे नहीं है जहांगीर पुरी में बुल्डोजर एक्षन के बाद साउथ MCD ने दक्षनी दिल्ली में बुल्डोजर तयार कर रखा है सर्वे हो रहा है और कहा जा रहा है कि दिल्ली सरकार के सनक्षण में बांगला देशियों और रोहिंग्याओं ने जो कॉलोनी बना रखी है उस पर बुल्डोजर चल कर रहेगा बिरो रिपूर्ट जी मेडिया और यूपी से इस वक्त की बड़ी खबर चाल लीजिए यूपी के साहरनपूर में बांगला देशी चात की गरफतारी हुई है सोर्सिस के अवाले से बड़ी खबर आई है एटेस ते बांगला देशी चात को गरफतार कर लिया उससे पूछताज की जा रही है यहां फर्जी दस्तावेजों के अधार पर देवबंद में कर रहा था पड़ाई और 2015 से देवबंद में रह रहा था यह चातर और बता जा रहा कि कई संद्ध गदी वीडियो में सीधे तोर पर शामिल बिता यह लगातार सूत्रों के अवाले से खबर मिल रहे कि देखे किस तरीके से बड़ी काम्याभी मिलिया या फिर आप यह कह सकते हैं कि देखे यूपी के सारनपुर में बांगलादेशी स्चातर को गिरफतार किया गया ATS ने बांगलादेशी स्चातर को गिरफतार किया है और यूपी में अब लाउड स्पीकर का शोर थमने लगा है लोग खुद ही आगे बढ़कर मंदरों और मस्जितों से लाउड स्पीकर हटा रहे हैं वहीं इस मुद्ध को लेकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकले श्यादफ ने सरकार पर निशाना साता है क्या है रिपोर्ट देखे एक मिनट पर बरकरार रखें राजी के कई और जिलों में भी मंदरों और मस्जितों से लाउड स्पीकर हटाये जा रहे हैं मथूरा में जहां कहीं भी डेसिबल सीमा का उलंगन करते हुए लाउड स्पीकर बज रहे हैं प्रशासन और पुलिस अधिकारी उसे लोगों के सहयोग से हटवा रहे हैं जिले में रेजिदेंशल एरिया और साइलेंट जोन में डेसिबल लिमिट अलग-अलग तैकी गई है वहीं बैराईज में पुलिस की मौझूदगी में धर्म गुरूओं ने सवहार्द की मिसाल पेश की यहां खुदी धर्मी की स्थनों पर लगे लाउड स्पीकरों को उतार कर धर्म गुरूओं ने अमन चैन का पैगाम दिया वहीं राय बरेली में भी दोनों समुदाए के लोग लाउड स्पीकर हटाने में पूरा सही ओक कर रहे हैं जिले भर में तकरीबन 300 से ज़दा अवैद लाउड स्पीकरों को उतरबा दिया गया एक और जहां योगी सरकार के लाउड स्पीकर हटाने के आदेश को लेकर सूबे में लगाता रभियान चल रहा है वहीं इस पर सियासत भी गर्मा गई है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश ज्यादों ने लाउड स्पीकर हटाने के मुद्धे पर निशाना साथते हुए कहा कि इस मामले में कोड के आदेश को क्यों नहीं लागू किया जा रहा लाउड स्पीकर पर अजान और हनुमान चालिसा के पार्ट की विवाद को यूपी के सीम योगी ने जिस अंदाज में समाला है उसकी तारीफ हर जगे हो रही है अखिलेश इसी से बेचैन हो गए हैं और बेचैनी में सही काम पर भी सवाल उठा रहे हैं देश की राजधानी दिल्ली के जहांगीर पूरी के बाद धर्म नगरी आयोध्या में भी दंगे की साजिश रची गई अर्यजक तत्तों ने अमन चैन खराब करने की कोशिश की लेकिन इनके नापाक मनसूबों पर पानी फिर गया दरसल कुछ शिराती तत्तों ने जालीदाल टोपी लगा कर आपत्ती जिनक परचे और मांस के टुकडे धार मिक स्तुनों पर फेके हलाकि समय रहते पुलिस ने साथ आरोपियों को दबोच लिया अब इन आरोपियों पर एनसी लगानी की तैयारी है गटना की जानकारी मिलते ही पुलिस और परशासिन की टीम फौरण हरकत में आई और आसपास के CCTV कैमरों को खंगा ला गया जिससे की इस तरह की हरकत करने वाले अर्जक्तत्मों की पहचान होता के मामले को लेकर जब CCTV खंगा ले गए तो चार मोटर साइकल पर सवार 11 लोग दिखाए दिये जिसमें एक आदमी मोटर साइकल से उतर कर विवादित सामगरी फैक्ता हुआ दिखाए दिया इन लोगों ने अपनी पहचान छुपाने के लिए सिर्फ पर मुस्लिम टोपी लगाई हुई थी और मोटर साइकल की नंबर प्लेट भी बद्ध हुई थी गिरफतार हुए लोगों में महेश कुमार मिश्रा को मास्तर माइन बताया जा रहा है जो खुद एक संगठन चलाता है और उसके खिलाब पहले भी मुकद में दर्ध है इसके अलाबा पर्तिवश श्रिवास्तव, नितिन कुमार, दीपक कुमार गौड, ब्रजेश पांडे, शत्रुग्न प्रजापती और विमल पांडे को पकड़ा गया है पुलिस की माने तो इस घटना को दिली में हनुआन जियन्ती के दिन हुई घटना का बदला लेने की नियत से अंजाम दिया गया था लोगन का इरादा आने वाली ईद को लेकर आयोध्या में बड़ा बवाल करने का था लेकिन समय रहते इस ताजिश का परदा फाश हो गया और धर्म नगी में बड़ा धर्म होनी से चल गया बीरो रिपोर्ट जी मीडिया जहांगीरपूरी हिंसा में एक और आरोपी को पुलिस ने पश्यम बंगार से गरसार किया है फरीद नाम का ये आरोपी दंगों के बाद फरार हो गया था फरीद जहांगीरपूरी इलाके का हिस्ट्री शीटर भी है और अब ये क्या है पूरी खबर देखिए एक मिनट पर दिल्ली के जहांगीरपूरी इलाके में हुई सामपरदाई खिंसा के मुख्य आरोपियों में से एक को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने पश्चिम मंगाल से गिरफतार किया है खिनेती चोरी और शस्त्र कानून के तहट कई मामले दर्ज है और वो जहांगीरपूरी इलाके का हिस्ट्री शीटर है जहांगीरपूरी इलाके में हनुमान जैन्ती पर निकाली गई शुभाय आतरा के दोरान दो समुदावों में जड़प हुई थी जिसमें जम कर पत्थर बाजी और आगजनी हुई थी दियूरो रिपोर्ट जी मीडिया हिंसा को लेकर RSS प्रमुक मोहन भागवत का बड़ा बयान सामने आया भागवत ने कहा कि अश्चान्ति और हिंसा फैलाने वालों के दिन अब लग चुके हैं हिंसा प्रियस समाज अब अपने अंतिम समय गिनने की तैयारी कर रहा है एक मेट पर पूरी रपोर्ट देखिए बुल्डोजर एक्शन के बीच राम नौमी और हनुमान जैंसी पर हिंसा को लेकर RSS प्रमुक मोहन भागवत का भी बड़ा बयान आया है भागवत ने कहा कि हिंसा से किसी को फायदा नहीं है जिस समाज को हिंसा प्री है वो अब अपने अंतिम दिन गिन रहा है भागवत पूर्वी महराष्ट के अमरावती जिले में भान खेडा रोड पर कमर राम धाम में आयोजित एक करेक्रम में शुर्कत करने पहुँचे थे दंगाईयों को लेकर दिये गए भागवत के इस बयान के बड़े सियासी माहने निकाले जा रहे है जिरो रिपोर्ट जी मीडिया महराष्ट में बीजेपी शिस्रेना को बड़ा जटका देने की तैयारी में है सूत्रों के रहवाले से खबर आ रही है कि देखे किस तरीके से बीजेपी और रास ठाकरे की पार्टी एमिनेस के बीज जल्दी गड़बंदन का एलान हो सकता है क्या है खबर देखे एक मिनट रहे लाओड स्पीकर के मुद्दे पर बीजेपी और एमिनेस के बीज नजदीकियां बढ़ रही है ये महज इत्तेफाक नहीं है बल्कि ये हकीकत है बीजेपी श्री सेना समेत महाघारी को चौकाने के लिए तैयार है सुत्रों के मुताबिक बीजेपी राज ठाकने की पार्टी महराष्ट नौनिर्मान सेना के साथ गठबंधन करने की तैयारी में इसके लिए आरेसेस की तरफ से हरी जंडी भी मिल गई है सुत्रों के मुताबिक बीएमसी चुनाओं से पहले इसका अयलान किया जा सकता है हलांकि बीजेपी और एमेनेस के बीच गठबंधन का अयलान अयुद्ध्या दोरे के बाद हो सकता है क्योंकि पांच जुन को राज ठाकर अयुद्ध्या जाएंगे वहां राम लाला के दर्शन करेंगे इसके बाद छे जुन को लखनाओं में सियम योगी से मुलाकात करेंगे जिसके बाद चौदा जुन को अफचारी कृट से प्रक बंधन का अयलान हो सकता है लाड स्पीकर के मुझ्दे पर जिस तरह से राज ठाकरें ने सियम योगी की तारीफ की है और श्री सेना अदक उदक ठाकरें को आरे हां थो लिया है ये इशारा कर रहा कि जल्दी राज ठाकरें इंडिये के ने सरयोगी बन सकते है पेवर रिपोर्ट जीमी महाराष्ट के अमरावती से सांसद नमनीत राणा और उनके पती रवी राणा के लिए आज का दिन बेहद अहम है मुंबई सेसंस कोर्ट में दोनों की जमानत याजका पर आस सुनवाई होनी है इससे पहले राणा दमपती ने सेसंस कोर्ट में नई जमानत याजका दाकिल की थी और कहा था कि हनुमान चालिसा पाठ का एलान भड़काओ नहीं माना जा सकता राजद्रों की धारा लगाए जाने पर राणा दमपती ने याजका में कहा है कि उन्होंने कोई वैसा कदम नहीं उठाया जिस से ये इल्जाम लगे वही नवनीत और रवी राना ने कोर्ट में याचका दायर कर उन्हें जेल में घर का खाना देने की इजाज़त मांगी है जिस पर फैसला जमानत याचका की सुनवाई के बाद होने की उम्मीद है इससे पहले 26 अपरेल को नमनीत राना और उनके पती रवी राना को सेसंश कोर्ट ने 6 मई तक नियाई की रासत में भेज़ दिया था पहली F.I.R. को रद करने की मांग को लेकर नमनीत और रवी राना की तरफ से दायर याचका पर सुनवाई के बाद कोर्ट ने अगली सुनवाई 29 अपरेल तै की थी गौरतलब है की राना दंपती ने महराश के सीम उद्धभ ठाकरे के मातोश्री आवाज के बाहर हनुमान चालिसा का पाठ करने की बात कही थी इसी के बाद मुंबई पुलिस ने उनके खिलाब केस दर्च किया था और बाद में राज़रों की भी धारा लगा दी गई थी बिरो रिपोर्ट जी मेडिया मदर्सों पे सीम योगी की सकती का असर दिखने लगा है और दारुल उमल जेवबन में दाखले के नियमों में सक्त कर दिया क्या है अब जरूरी दस्तावेजों के बेना चात्रों को दाखला नहीं मिलेगा कह है रिपोर्ट देखे एक मिनट में हुआ एक्शन तो मदर्सों ने बदले निया 24 घंटे के अंदर बदलाओ आया नजर मदर्सों के कागज अब होंगे पके योगी सरकार ने मदर्सों की जांच के आदेश क्या दिये महचकुछ घंटों के अंदर कई मदर्सी लाइन पर आ गए दारूर उलूम देबंद ने दाखिलों के लिए सक्त कानून का फर्मान जारी कर दिया विश्य विख्यात इस्लामिक शिक्षन संस्तान दारूर उलूम देबंद ने मौजुदा हालात के मते नजर नई चात्रों के लिए दाखिला प्रकरिया में कई बदलाव करते हुए नियमों को और अधिक सक्त कर दिया है संस्ता में परवेश पाने के चुप नई चात्रों के पास सम्मंति दस्तावेज नहीं होंगे तुन्हें दारूर गुलू में परवेश नहीं दिया जाएगा परवेश परिक्षा में शामिल होनी से पहले नई चात्रों को पूर्व के मदरसे का परमान पत्र वाशीग परिक्षा में प्राप अंको की मात्षिट लगानी होगी साथ ही छात्रों को अपना और अपने पिता का अधार कार्ड और मुवाइल नंबर भी जमा कराना अनिवारिक होगा बाबा बुल्डोजर का ओप्रेशन मदर्सा फर्जी मदर्सों पर चला योगी का हंटार दरसल यूपी सरकार को इसकी शिकायत लगातार मिल रही थी कि कुछ मदर्से काग्जों पर चल रहे हैं लेकिन उनकी आर में बड़े बड़े काम किये जा रहे हैं बाबा को ये कहां परदाश्ट होने वाला था बाबा ने यूपी के 7442 मदर्सों को रडार पर लेते हुए इन मदर्सों की मुकम्मल जाज की आदेश दे लिए हैं योगी सरकार के इस आदेश से फर्जी मदर्सा चलाने बालों के होश फाक्ता हो चुके हैं और कुछ मदर्से तो कुछ घंटे के भीतर ही लाइन पर आ चुके हैं जबकि आने वाले दिनों में कुछ और मदर्सों पर गाज गिरने वाली है बीरो रिपोर्ट जी मीडिया और उसे के साथ फिलाल वक्त एक छोड़े से ब्रेक का हो चला है बेक्तरी दिनुस्ता